बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, मैं आपके साथ कुछ मटेरियल शेयर करना चाह रही हूँ जिसको हम कहेंगे scope of the statistics. The most important topic है। आपको ये तो पता है कि जो statistics है वो ईच एंड एवरी फील्ड में अब यूज़ हो रही है, ठीक है। लेकिन मैं आपको बेसिकली कुछ जो हमारे पास सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ डिस्कस कर लूँगी कि उनमें statistics कैसे रोल अदा कर रही है। हम पहले वो डिस्कस कर लें। Statistics and planning, statistic and planning का क्या ताल्लुक है स्टूडेंट? देखें, आप जब भी हमने अभी पढ़ा कि descriptive statistic और inferencial statistic. Descriptive statistics क्या होती है कि आपकी चीज़ों को डिस्क्राइब कर रही होती है, और inferencial statistics क्या होती है कि जो आप समराइज करते हो डेटा को, डिस्क्राइब करते हो, उसके बेसिस पे जो आप हाइपोथेसिस बना रहे होते हो, इन्फ्रेंसेस बना रहे होते हो, वो जब आप हाइपोथेसिस बनाते हो आप प्लानिंग कर लेते हो, आपको पता चल जाता है कि आपका जो बिजनेस है क्या वो लॉस में जा रहा है, क्या वो नेक्स्ट प्रॉफिट में जाएगा, तो आप प्लानिंग इजीली कर सकते हो, अपने डेटा को मैनेज कर सकते हो। तो हम कहते हैं statistic is indispensable into planning in the modern age which is terms as the age of planning. Almost all over the world the government are restoring the planning for economic development. Then हमारे पास statistics एंड इकोनॉमिक्स आ जाते हैं। इकोनॉमिक्स क्या है कि आपके पास टेक्निक्स यूज़ हो रही होती हैं, ठीक है, आपको इन्वॉल्व कर रहे होते हो इकोनॉमिकल प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, डिफरेंट डेटा कलेक्ट करते हो, फिर आप टेक्निक्स यूज़ करते हो कि आप अपने डेटा को कैसे एनालाइज कर सकते हो, जो प्रॉब्लम्स आपको आ रही हैं आप उनको कैसे रिजॉल्व कर सकते हो। गवर्नमेंट इसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रही है statistics को, such as a wages, price, time series analysis, demand analysis. अब इसी में से मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे कि हम टाइम सीरीज़ एनालिसिस को ले लेते हैं। टाइम सीरीज़ एनालिसिस क्या होता है कि आप अपने न्यूमेरिकल डेटा को अकॉर्डिंग टू टाइम क्या करते हो, मैनेज करते हो, सेट करते हो, that is called the time series analysis. तो इससे क्या होता है कि जब आपके पास न्यूमेरिकल डेटा होता है, आप बिजनेस में बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हो, आपके पास न्यूमेरिकल डेटा होगा, आप उसे अकॉर्डिंग टू टाइम मैनेज करोगे कि अगर अब ये परफॉर्मेंस जा रही है तो 3 साल बाद हमारे पास क्या परफॉर्मेंस होगी, ठीक है। तो जब आप अपने न्यूमेरिकल डेटा को अकॉर्डिंग टू टाइम मैनेज करोगे तो आपको प्लानिंग करने में, टेक्निक्स अप्लाई करने में, अपने डेटा को सॉल्व करने में, अपने एरर्स को ख़त्म करने में और डिफरेंट सिचुएशंस को इम्प्रूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। इसी तरह statistics एंड बिजनेस क्या है, अभी हमने बात की कि बिज़नेस क्या होता है कि हाँ, इसके 3 फेजेस होते हैं बिज़नेस के। एक तो हमारे पास प्रोस्पेरिटी होता है जिसे हम बूम कहते हैं, ठीक है। अगर मैं ग्राफिकली शो करूँ तो मैं इसे यूँ कह सकती हूँ कि ये हमारे पास फेज़ होती है। ये जो हमारे पास हाईएस्ट पॉइंट होता है ना, peak point, that is called the boom, ये हमारे पास क्या होता है, बूम। इसी तरह जो सबसे लास्ट पॉइंट होता है that is called the trough, इसे हम कहते हैं थ्रूफ, या हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा डिप्रेशन पॉइंट होता है। यहाँ हमारे पास क्या होता है, जब डिप्रेशन पॉइंट होता है तो आपका बिजनेस जो है, आप डिफरेंट स्टैटिस्टिकल टेक्निक यूज़ करते हो, टाइम सीरीज एनालिसिस को देते हो, आपका बिजनेस दोबारा से एक्सपेंड करने लग जाता है, एट the last फिर वो बूम पे पहुँच जाता है, और फिर बूम पे जब पहुँचता है तो ये फिर एक्सटेंड, लेकिन ये जो पीरियड होता है it's a long period time होता है। तो बिज़नेस हमारे पास क्या होता है कि जो बिजनेस मैन होते हैं वो अपनी प्रोडक्शन कंट्रोल कर सकते हैं, वो अपने ज़्यादा से ज़्यादा टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं और डिज़ायर्ड वैल्यूज़ जो हैं, जो कस्टमर को जितनी प्रोडक्शन चाहिए उतना वो अंदाज़ा लगा के, एस्टिमेट लगा के उतनी प्रोडक्शन जो है प्रोड्यूस कर सकते हैं। functions of statistics हमारे पास क्या आ जाते हैं? To present facts in a definite form and precision to the facts. First हमारे पास क्या है कि हमने जो हमारे पास फैक्ट्स हैं उनको प्रेजेंट करना है इन डेफिनेट फॉर्म में। देखिए हम न्यूमेरिकल डेटा को तो कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, हम किसी भी जगह का न्यूमेरिकल डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जब तक हम उनको एक नहीं